नमस्कार दोस्तो आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल The Trade Bull Official में दोस्तो इस वीडियो में मैं आपके साथ ये डिस्कस करने वाला हूँ कि कल बैंक निफ्टी कहां पे 24 मार्च को कहां पे कामकाज कर सकता है आपके call put के क्या target रहेंगे और साथ ही साथ हम ये भी डिस्कस करेंगे कि मार्केट ने अपने लिए support resistance कहां पर बनाई आज मार्केट के अंदर क्या क्या हुआ तो इस वी वीडियो को एक भी मिनट मत skip करिएगा तांकि आपको बहुत important information है वो miss ना हो जाए तो दोस्तों जैसे कि आपको जानते हैं discord पर मैंने सुबा बता दिया था gap up opening है market के अंदर और market ने open होते ही market ने open होते ही अपना यहाँ पर एक high लगा दिया 36,827 का gap up opening हुई market यहाँ पर गई high लगाया और उसके बाद exactly यहाँ पर नीचे की तरफ नीचे की तरफ यहाँ पर I-36 यहाँ पर 300 की आसपास इसने एक अपना lower high यहाँ पर market के ने लगा दिया इसके बाद pullback आये market के अंदर 11 बजे के बाद market के अंदर कोई भी trade नहीं था यह मैं YouTube पर बोल बोल कर थक गया लेकिन लोगों ने बात नहीं सुनी काफी यहाँ पर एक पैसा यहाँ पर कवाया होगा यह मैं शॉर्टी से कह सकता हूँ और इसलिए मैं कहता हूँ मेरी जो live stream होती है उसको आप ध्यान से सुनिया करिए अगर मैं बोल रहा हूँ यहाँ पर कोई भी trade नहीं है तो इसका मतलब कोई भी trade नहीं है market में अगर trapping हो रही है इसका मतलब वाक्य में हो रही है अगर आप देखिए अप ध्यान से क्या हो रहा है market यहाँ पर अपने लिए एक यहाँ पर trend line में काम कर रही है अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यह कुछ ऐसा सा trend line यहाँ पर बना हुआ है जो market इसको आपको बनता हुआ यहाँ पर नजर आ रहा है तो इसलिए ignore करिया करिये ऐसी trading के अंदर गलती से मत पंगे लें ऐसी market के अंदर अब कल क्या करना है वो ध्यान से सुनिएगा कल आपको call की position में सिर्फ एक ही सेनारियो में बैठना है अगर market आपको यह level यह level यह है 36,350 का इसके उपर अगर market निकलेगी तभी यहाँ पर call की position बनेगी जो targets होंगे वो mention कर देता हूँ मैं आपके कल के लिए 36,500 और 36,600 यह दो target आप back nifty में चीफ करते वोगे नजर आएंगे आपको अगर market 36,350 के उपर break करके निकले तो और नीचे की तरफ आपने put की position में सिर्फ तब बैठना है जब market आपको यह 36,000 इस level को तोड़ेगी तभी यहाँ पर put के नीचे बैठेगा otherwise छोड़ दीजिएगा market को target आपके नीचे की तरफ जो होंगे 35,900 और 35,850 बस दो target है नीचे की तरफ यहाँ पर अगर market आपको 36,000 के नीचे यहाँ पर निकलती वी नजर आए और प्लीज आपसे request है कि कल अगले हफते की expiry में काम कीजेगा कल के expiry में जो decay है वो बहुत fast होगा otherwise आप यहाँ पर loss करके जाएंगे market के अंदर तो वीडियो जो है मेरी live stream पर देखते रीजिएगा उस पर मैं बता दूँगा market sideways है नहीं है क्या चल रहा है market के अंदर तो आपको वहाँ पर काफी help मिल सकती है तो जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्ते थांक्यू बाबाई और वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज लाइक का बटन जो प्रेस करिएगा चैनल को सब्सक्राइब कर ले धन्यवाद